नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rekha Tanwar, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं sawan somvar udyapan की आसान एवं सही विधि। उद्यापन के दिन हमें किन चीज़ों का दान करना चाहिए, उद्यापन वाले दिन हमें कौन से कार्य करने चाहिए, कौन से कार्य भूल कर भी नहीं करने चाहिए, उद्यापन वाले दिन हमें किस मंत्र का जाप करना चाहिए, उद्यापन के दिन हमें हवन किस प्रकार से करना चाहिए, उद्यापन वाले दिन हमारी पूजा विधि क्या होगी, इन सभी की महत्वपूर्ण जानकारी आज की वीडियो में आप जान पाएंगे। अगर आप मेरी वीडियो पर आज पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरा आप सबसे अनुरोध है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, जानकारी आपके लिए उपयोगी हो, तो कृपा करके मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। वीडियो के नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब का निशान है उस पर आप क्लिक करें। क्लिक के बाद तीन ऑप्शन आएंगे, ऑल पर आप सेट कर लें। अब आप मेरी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन देख पाएंगे सबसे पहले।
sawan somvar का उद्यापन किन्हें करना चाहिए, किन्हें नहीं करना चाहिए। अगर आपने सोलह सोमवार व्रत शुरू किए हुए हैं तो आपको sawan somvar का उद्यापन नहीं करना होगा, आपको सत्रहवें सोमवार के दिन ही उद्यापन करना होगा। अगर आप केवल Sawan के सोमवार के व्रत ही रह रहे हैं तब आपको चौथे सोमवार के दिन आपको उद्यापन करना होगा। अब की बार Sawan में चार सोमवार के व्रत ही पड़ रहे हैं, कभी-कभी पांच व्रत आ जाते हैं और कभी-कभी चार, तो अब की बार चार व्रत हैं तो आप निसंकोच चौथे सोमवार को उद्यापन कर सकते हैं। आप में से काफ़ी का कमेंट भी आ रहा है कि दीदी पांच व्रत करें या चौथे को ही उद्यापन कर दें, तो निसंकोच आप चौथे सोमवार को ही उद्यापन कर सकते हैं। जब भी आप उद्यापन कर रहे हैं, उद्यापन से एक दिन पहले सूर्य अस्त के बाद आपको तामसिक पदार्थों का सेवन नहीं करना है, जैसे कि लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा, शराब, अंडे, इनमें से किसी चीज़ का भी आपको सेवन नहीं करना है। ब्रह्मचर्य व्रत का आपको पालन करना है। अपने मुंह को अच्छे से साफ करके सोना है ताकि अन्न का कोई भी दाना आपके दांतों में, आपके मुंह में ना हो। जिस दिन भी आपके व्रत का उद्यापन हो उस दिन आपको सूर्योदय से पहले अवश्य उठना चाहिए। जब आप कोई भी व्रत करते हैं, पूजा करते हैं, उद्यापन करते हैं, तो सबसे पहले कोशिश यही करनी चाहिए कि सूर्योदय से पहले ही आप उठें, तभी आपको आपके व्रत का, उद्यापन का जो फल है वो शीघ्र अतिशीघ्र देखने को मिलता है। सूर्योदय से पहले आपको उठकर सबसे पहले साफ सफाई करके अपना स्नान सबसे पहले कर लेना चाहिए। स्नान करने वाले पानी में आपको थोड़ा सा गंगा जल और काले तिल डालकर आपको स्नान करना चाहिए। हर हर गंगे बोलकर ही आपको स्नान करना है। इस तरह से अगर आप स्नान करते हैं तो आपको घर बैठे ही पवित्र नदियों के जितना पुण्य फल है वो प्राप्त हो जाता है। अब आप जब भी पूजा के लिए तैयारी कर रहे हैं, सबसे पहले आप सूर्यदेव को जल अर्पित करें। सूर्यदेव को जल अर्पित करने वाले लोटे में थोड़ा सा कुमकुम, अक्षत, फूल और गुड़, ये सभी चीज़ें डालकर आपको सूर्यदेव को जल भी अवश्य देना चाहिए।
सूर्य देव की पूजा करने के बाद ही हमें अपने घर के मंदिर में या फिर शिवालय में पूजा करनी चाहिए। जब भी आप शिव पूजा के लिए थाली तैयार कर रहे हैं तो सबसे पहले आप उसमें पंचामृत अवश्य रख लें। आपने पंचामृत से अगर तीनों सोमवार के दिन स्नान कराया है तो सर्वोत्तम, अगर नहीं कराया है तो आज के दिन पांच चीज़ों से आप स्नान अवश्य कराएं। भोलेनाथ को इन पंचामृत की चीज़ों से स्नान कराने से अलग-अलग फलों की प्राप्ति होती है, तो आज के दिन आप विशेष प्रबंध कर लें। आज के दिन 108 बेलपत्र भी आपको अवश्य लेने हैं। कोशिश करें कि 108 की संख्या में ही आप लें। अगर ना मिल पाए तो ऐसे में जितने आपको मिल जाए 5, 11, 21, 51, उतनी संख्या में भी आप बेलपत्र ले सकते हैं। बेलपत्र की तीनों पत्तियों पर ही आपको राम राम या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय, जो भी मंत्र आपको अच्छे से याद हो, जिस मंत्र का आप जाप सबसे ज़्यादा करते हो उसी मंत्र को आपको तीन पत्तियों पर लिखना है। उद्यापन वाले दिन की पूजा थोड़ी सी विशेष पूजा हो जाती है। आज के दिन आपको भोलेनाथ की प्रिय चीज़ों को अवश्य रखना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि भोलेनाथ की जो भी प्रिय चीज़ें हैं वो अपनी पूजा की थाली में आप अवश्य रखें। भोलेनाथ को बेलपत्र, पंचामृत, भस्म, दुर्वा, आंकड़े के फल फूल पत्ते, मदार के फल फूल पत्तियाँ, भांग, इनमें से जो भी चीज़ें आपको उपलब्ध हो जाए वो आप पूजा की थाली में अवश्य रखें। धूप, दीप, फल, फूल, ये सभी चीज़ें भी आज के दिन आपको उद्यापन में अवश्य रखना चाहिए। इससे पहले आपने जो भी व्रत किया हो उसमें चाहे संपूर्ण सामग्री आपको ना मिली हो, लेकिन आज के दिन आप कोशिश करके ये सभी पूजन सामग्री आप अवश्य ही एकत्रित कर लें। हमारी पूजा में भूल चूक में, व्रत में कोई भी अगर त्रुटि होती है तो उद्यापन उन सभी गलतियों को क्षमा प्रार्थना करके उसे पूर्ण कर देता है। आज के दिन जब भी आप उद्यापन कर रहे हैं तो एक विशेष पूजा ही आपको करनी है। आज के दिन कोशिश करें कि अगर सफ़ेद वस्त्र आप भोलेनाथ को अर्पित कर सकते हैं तो उन्हें सफ़ेद रंग के वस्त्र भी आप अवश्य अर्पित करें। माँ गौरा के लिए अगर श्रृंगार का सामान आप चढ़ा सकते हैं, 16 श्रृंगार चढ़ाइए। अगर 16 भी नहीं चढ़ा सकते तो कम से कम सिंदूर, मेहंदी और बिंदी, ये चीज़ें तो आपको माँ गौरा के लिए अवश्य ही अर्पित करनी चाहिए। भगवान भोलेनाथ को जनेऊ, गणेश जी को जनेऊ आपको आज के दिन अवश्य अर्पित करना है। वस्त्रम समर्पयामि का भाव रखकर, वस्त्रम समर्पयामि बोलकर। उद्यापन के दिन 108 की संख्या का विशेष महत्व होता है। 108 की संख्या में आप बेलपत्र रखें। अगर बेलपत्र आपको 108 की संख्या में ना मिले तो ऐसे में आप 108 चावल के दाने, 108 साबुत हरी मूंग के दाने या फिर 108 साबुत चने की दाल के दाने आपको शिवलिंग पर अवश्य ही अर्पित करने चाहिए। शिव मंत्रों के साथ आप चाहें तो ओम उमा महेश्वराय नमः, ओम उमा महेश्वराय नमः, ओम पार्वती पतिये नमः, ओम पार्वती पतिये नमः, या फिर ऐसा कोई भी मंत्र जो आपकी जुबान पर बैठा हो, जो मंत्र आपको पढ़ने में, रटने में, जपने में आसानी और सुविधा हो, उसी मंत्र का आपको जाप करना चाहिए।
आज के दिन शिव पूजा करते समय आप भगवान भोलेनाथ से क्षमा प्रार्थना अवश्य करें, अपनी मनोकामना भी आप अवश्य बोलें। आज के दिन जब आप पूजा उद्यापन कर रहे हैं तो आज के दिन भोलेनाथ को खीर का या चूरमे का भोग लगाना आप बिल्कुल भी ना भूलें। भगवान भोलेनाथ को चूरमे का और खीर का भोग आप अवश्य लगाएं। व्रत का उद्यापन जिस दिन भी आप करते हैं तो देवताओं को, भगवान पशुपतिनाथ को, भोलेनाथ को भोग दो ही माध्यम से आप दे सकते हैं। या तो आप किसी ब्राह्मण को अपने घर पर बुलाकर भोजन कराएं या फिर उसके निर्मित आप कच्चा सामान निकालकर उसके घर पर या फिर मंदिर में आप दान में कर दें, या इसके अलावा आप हवन करके अग्नि में आहुति डालकर भी आप देवताओं को भोग दे सकते हैं। जब भी आप दान करें तो दान में ये पांच चीज़ें आप अवश्य रखें: आटा, दाल, चावल, नमक और गुड़। ये पांच चीज़ें रखकर आपको दक्षिणा भी अवश्य रखनी है। दक्षिणा आप अपने सामर्थ्य के अनुसार रख लें, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ एक, जितना आपकी सामर्थ्य है उसके अनुसार आपको दान दक्षिणा रखनी चाहिए। और शिव पुराण में चने की दाल का इतना महत्व बताया गया है। अगर आप सीधे में चने की दाल को रखते हैं, कच्चे सामान में आप दान करने के लिए चने की दाल को रखते हैं, तो शिव पुराण में ऐसा वर्णित है कि चने की दाल को दान करने से आपको स्वर्ण दान करने का फल मिलता है। इसके अलावा हवन करके भी आप देवताओं को भोग प्राप्त कर सकते हैं। हवन करने के लिए आप सबसे पहले हवन सामग्री ले लें, बाजार में आपको आसानी से मिल जाएगी। उसके साथ में ही थोड़ा सा शुद्ध देसी घी, काले तिल, जौ, चावल, गुड़ या शक्कर, ये सभी चीज़ें लेकर आपको मिक्स कर लेनी है। इसके साथ ही गाय के गोबर का उपला या आम की लकड़ी लेकर आपको बीच की दो उंगली और अंगूठे की सहायता से सबसे पहले गणेश जी का मंत्र बोलना है। उसके साथ ओम उमा महेश्वराय नमः, ओम नमः शिवाय या फिर गायत्री मंत्र, जो भी मंत्र आपको अच्छे से याद हो उसी मंत्र की आपको 108 आहुतियाँ देकर आपको हवन करना है। और इसके साथ ही जो पूरे महीने के व्रत रख रहे हैं, पूरे महीने बाबा भोलेनाथ को नहला रहे हैं, उन्हें भी अपने व्रत का पारायण अवश्य करना चाहिए। उन्हें इस तरह से करना है, जिस दिन पूर्णिमा है, पूर्णिमा तिथि से एक दिन पहले बिल्कुल इसी विधि के अनुसार आपको पूजन करना है, हवन करना है, दान दक्षिणा देनी है और इसके साथ ही आप अपने व्रत का उद्यापन कर पाएंगे। यह संपूर्ण विधि मैंने आपको बताई है। आशा करती हूँ यह वीडियो आप सबके लिए उपयोगी होगा। अगर पसंद आए तो कृपा करके लाइक और सब्सक्राइब भी कर दें। मिलती हूँ इसी तरह की एक महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक के लिए हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।